हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope सब बढ़िया हैं, अच्छे हैं, खुश हैं। तो गाइस, जैसा कि पहले ही मैं काफ़ी सारी वीडियोस, कॉन्सेप्ट की वीडियोस आपको Conjunction की करवा चुकी हूँ, जिसमें मैंने आपको if, whether, that, until, unless, both, between सबके कॉन्सेप्ट समझाए हैं। इससे पहले मैंने कुछ ऐसी वीडियोस भी डाली थी जिसमें मैंने Conjunction का previous year questions करवाए हैं। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो मैं उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक कर रही हूँ, जाइए और वो जाके वीडियोस देख लीजिए। बिल्कुल छोटी-छोटी वीडियो है, उसमें मैंने कुछ क्वेश्चन बताए हैं जो C G L, C H S L, banking, या फिर I would say आपके जो एयरफोर्स वगैरह के एग्जाम्स हैं उसमें भी पूछे गए हैं, कंबाइंड क्वेश्चन है। ठीक है गाइस, तो आज भी हम ऐसे ही कुछ Questions सॉल्व करने वाले हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक भी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं तो please hit the like button, bell button और सब्सक्राइब का बटन भी दबा दीजिए, सो that जितनी भी नई नई वीडियोस हों आपको टाइम पर मिलती रहें। तो चलिए गाइस, शुरू करते हैं आज की video. Find out the error related to conjunction in the sentences below if any. जो ये तीन क्वेश्चन हैं इसमें अगर एरर है तो Conjunction का है, अदरवाइज कोई एरर नहीं है और हमें वही एरर फाइंड आउट करना है। पहला क्वेश्चन देखते हैं, unless and until government takes any action corruption will not stop. जब तक सरकार कोई एक्शन नहीं लेती करप्शन जो है वो नहीं रुकेगी। बताइए गाइस कि आपको इसमें क्या एरर लग रहा है, क्या सोच रहे हो आप कि क्या नहीं होना चाहिए या क्या होना चाहिए, क्या करेक्ट करें। मैं आप लोगों को पहले ही अनलेस और अनटिल का कॉन्सेप्ट वाली वीडियो करवा चुकी हूँ। अगर आपको समझना है कि अनलेस का यूज़ क्या है और अनटिल का यूज़ क्या है तो वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक कर दूंगी, आप ज़रूर जाके देख लीजिएगा। यहाँ पर जो एरर है वो गाइज ये है कि जब हमें अनलेस और अनटिल को साथ में यूज़ करना होता है, जैसे मान लो हमें ईदर और और को साथ में यूज़ करना है तो पहले ईदर लिखेंगे और बाद में और। जैसे मैं कहूँगी ईदर राम और राहुल, या तो राम या राहुल, तो पहले ईदर लिखेंगे फिर और लिखेंगे। ठीक इसी तरीके से अगर हम लोगों को अनटिल और अनलेस को साथ में यूज़ करना है तो हम पहले क्या लिखते हैं, अनटिल लिखते हैं और बाद में क्या लिखते हैं, अनलेस लिखते हैं। बहुत छोटी सी गलती है लेकिन Exam में पूछी गई है तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर तो क्या हो जाएगा, अनटिल हो जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, अनलेस हो जाएगा। I repeat, जब हमें एक ही सेंटेंस में अनटिल और अनलेस को लिखना हो तो पहले नंबर पे अनटिल लिखते हैं और दूसरे नंबर पे अनलेस, और दोनों को किससे कंबाइन किया जाता है, एंड से। कुछ स्टूडेंट्स ने मुझसे पूछा था कि मैम दो Conjunction साथ में आ सकती हैं। बेटा यहाँ तीन आई हैं, अनलेस, एंड और अनटिल, तीनों Conjunction है और तीनों Conjunction इकट्ठी आई हैं। इस इस तीनों को मिला के जो ये है ना अनटिल और अनलेस, इसको कहते हैं Conjunction phrase, एक ऐसा फ्रेज जो conjunction से मिलकर बना है। ठीक है गाइस, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। Let's move on to our next question. Although she was far away yet she could see that he was watching her. यद्यपि वो बहुत दूर थी फिर भी वो देख सकती थी कि वो उसे देख रहा था। अच्छा सेंटेंस है। यद्यपि वह बहुत दूर थी फिर भी वो देख सकती थी कि वो उससे बहुत दूर था। दिमाग लगाओ, ध्यान से देखो क्या गलती हो सकती है। ये नो एरर है, हो सकता है नो एरर हो, देख के बताओ। यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट है, देखो आप सभी लोगों को ये पता है कि ऑल्दो के साथ कौन सी conjunction लगती है, येट। लेकिन मैं बताऊं ऑल्दो के साथ या तो येट लग सकता है या लग सकता है कोमा। ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को ये चीज़ समझनी होगी कि जो पंक्चुएशंस होती हैं, कोमा, सेमीकॉलन, ये सारी चीज़ें, ये भी conjunction का काम करते हैं। गाइस मैंने आपको conjunction का फंडा वाली जो वीडियो थी उसमें ही समझाया था कि ये मत देखना कि एंड बट ये चीज़ें conjunction का काम करेंगी। नो, आपके लिए conjunction वो चीज़ है दो, जो दो सेंटेंसेस को जोड़ रही है। अब दो सेंटेंसेस को जोड़ने वाली कोई भी चीज़ आपके लिए क्या होगी, conjunction. अब ऑल्दो के साथ या तो हम येट लगाते हैं या लगाते हैं कोमा, और इसने क्या किया, येट भी लगा दिया और कोमा भी लगा दिया। तो गलती एरर तो आपका इस पार्ट में है। अब इसको ठीक कैसे करें, वेरी सिंपल, या तो कोमा रिमूव कर दो या येट रिमूव कर दो, दोनों चीज़ें साथ साथ में नहीं आएंगी। ऑल्दो के साथ या तो येट लगता है या कोमा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, चाहे तो इसको अपनी नोटबुक में नोट कर सकते हैं, ताकि जब भी आप एग्जाम के लिए रिवाइज करें आपके लिए इजी हो जाए। चलिए अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। I have bought some fruits. अब पहले मुझे एक चीज़ बताइए, दो वर्ड हैं, एक है bought B O U G H T, एक है brought B R O U G H T. अगर देखा जाए तो केवल आर का फर्क है, डिफरेंस क्या है? बॉट का मतलब तो होता है टू परचेज, लाना, सॉरी खरीदना, और ब्रॉट का मतलब होता है लाना, टू ब्रिंग, लाना। ठीक है, बॉट जो है सेकंड और थर्ड फॉर्म है किसकी, बाय की, और ब्रॉट जो है सेकंड और थर्ड फॉर्म है किसकी, ब्रिंग की। तो बॉट का मतलब खरीदना और ब्रॉट का मतलब लाना। चलिए, I have bought some fruits in case of your friend stays to lunch. मैंने कुछ फ्रूट्स खरीद लिए हैं इन केस तुम्हारा जो फ्रेंड है वो लंच पर रुक जाए। बताइए गाइस क्या गलती लग रही है आप लोगों को? जब ये आपके एग्जाम में आया था तो कुछ स्टूडेंट्स ने गलती इस पार्ट में निकाली थी और उन्होंने उन्होंने कहा था मैम अकेला इन केस आएगा, इन केस ऑफ नहीं आता। उन्होंने क्या बताया था, अकेला इन केस आएगा, इन केस ऑफ नहीं आता।
और गाइस उन लोगों ने बिल्कुल ठीक बताया था, इन केस के साथ ऑफ नहीं आता। इन केस का मतलब होता है अगर, यदि, इफ। मैंने कुछ फ्रूट्स खरीद ली हैं, अगर तुम्हारा फ्रेंड लंच पर रुक जाए तो क्या पता रुक जाए। इन केस का मतलब होता है फ्यूचर का कोई ऐसा इवेंट जिसके होने की संभावना होती है। इन केस तब यूज़ करते हैं जैसे मैं कहूँ अम्ब्रेला ले जाओ इन केस बारिश हो जाए, जल्दी घर से निकलो इन केस ट्रेन टाइम से पहले आ जाए, ठीक है। तो इन केस का यूज़ हम तब करते हैं जब हम फ्यूचर के कोई काम होने की संभावना होती है। तो लेकिन इन केस के साथ ऑफ का यूज़ कभी भी नहीं होता। तो यहाँ पर जो मिस्टेक क्या है आपकी, ऑफ नहीं आएगा। ये तीनों क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, अच्छे कॉन्सेप्ट हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी डाउट है आपको या कोई चीज़ समझ में नहीं आई तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching, keep learning, keep sharing, take care.